डाउनलोड करें अमरुजलाय और पाएं खबरें लगातार इस तस्वीर में दिखाई दे रहा ये जीव जाहिर है चूहा है लेकिन ये एक अलग तरह का चूहा है जेहां दरस्त कंगारू रैट नाम का ये जीव उत्तरी अमेरिका के रिजिस्तानों में मिलता है इस जीव की टांगे और पूँच अस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले कंगारू से बेहद मिलती जुलती हैं कंगारू रैट के गालों के बाहर की तरफ थैलिया होती हैं जिसमें ये अपने खाने का सामान लाता है और तो और ये जीव कंगारू की तरहा लंबिक छलांग लगाने में भी माहिर है इन्ही सब वजहों के कारण इसे कंगारू रैट का नाम दिया गया अब आपको बताते हैं कंगारू रैट देखने में कैसा होता है तो इसकी पूँच 20 सेंटीमीटर और शरीर करीब 18 सेंटीमीटर यानि की पूरी लंबाई करीब 38 सेंटीमीटर के आसपास होती है इस जीव का आगे का पैर छोटा, सिर बड़ा और आँखे छोटी होती है कंगारू रैट के उपर के बाल पीले या भूरे होते हैं और नीचे के सफेद कंगारू रैट के पैर शरीर के दूसरे अंगों की तुल्ला में कहीं ज्यादा बड़े होते हैं आपको बता दे कि कंगारू रैट भागने में भी काफी फुर्तिला होता है जो सेकंड भर में 6 मीटर की दूरी पार कर लेता है इसके अलावा इस जीव की क्या और खासिते हैं ये भी आपको बताते हैं ये विचितर जीव रेगिस्तानी जीवन का एक खास हिस्सा है जो कि बिल्कुल पानी नहीं पीता है ल explains शरीर में पानी की मात्रा जादा होने से दूसरे जानवर इसे खा जाते हैं वैसे तो रेगिस्तान में कम पानी से जरूरत पूरा करने वाले जीव जन्तू और पेड़ पौधे बचे रहते हैं लेकिन कंगारू रेट बिलकुल पानी पीता ही नहीं ये अपनी पानी की जरूरत को रेगिस्तान में उगने वाले पेड़ बौधों की जड़ों को खाकर पूरी कर लेता है इस जीव का गुर्दा इतना मजबूत और अच्छा होता है कि केवल नमी से ही शरीर के पानी की जरूरत को पूरा कर लेता है तो कुल मिलाकर ये ऐसा विचितर जीव है जो जिन्दगी भर बगैर पानी के खुद को जिन्दा रख सकता है